आपने ये कहावत तो सुनी होगी कि बाल कटवाते कटवाते थक जाओगे, लेकिन बालों की ग्रोथ नहीं रुकेगी। दूसरी कहावत कि इस तरह से लगाओगे Methi तो होगा धमाल। आज दोनों की दोनों कहावत को सटीक करने वाली हूँ इस वाले हेयर पैक से, जो कि आपको बहुत बढ़िया तरीके से बनाने को मिल जाएगा। आपको ज़्यादा कुछ भी इसमें नहीं चाहिए। मैं आपको बताऊंगी कि Fenugreek Seeds यानी कि जो Methi दाना है, जो कि नेचुरल सोर्स है बीटा कैरोटीन का, ये आपके बालों के लिए क्या-क्या कर सकता है, इसको कैसे अप्लाई करना है और तीन मेथड्स यानी कि तीन तरीके जो मैं आपको आज बताने वाली हूँ Methi दाना को बनाने के, ये आपने आज तक कहीं नहीं देखे होंगे। इसको अगर आप लगाते हो तो आपके बालों की ग्रोथ भी होती है, आपके बालों में जो भी डैमेज है, चाहे वो हार्ड वाटर की वजह से हुआ है या फिर किसी ट्रीटमेंट की वजह से हुआ है, उसको भी आप बहुत अच्छे से कंट्रोल कर सकते हो। तो उसके लिए क्या करना है चलिए देखते हैं। Hi everyone, welcome to my channel. कैसे हैं आप सब? I hope कि आप सभी लोग बहुत अच्छे से रह रहे हैं। आप मुझसे पूछते हैं कि किसी भी चीज़ को लगाने से पहले थोड़ा सा उसका बेनिफिट के बारे में भी बताइए। तो बहुत छोटी मोटी सी मैं आपको एक बात बताती हूँ। अगर आप राइस वाटर को लगाते हैं तो आपको मिलते हैं प्रोटीन, यानी कि अमीनो एसिड्स को मिला करके प्रोटीन मिलता है। वही प्रोटीन आपको Methi दाना में मिलता है। तो इसी से समझ में आता है कि आपको प्रोटीन मिल जाएगा अल्टीमेटली और आपके बालों की जो ग्रोथ होगी वो बहुत अच्छी होगी। एकदम शॉर्ट में बताया है। तो चलिए अब तीनों मेथड्स को देखते हैं और बाद में बताया कि उन सभी की शेल्फ लाइफ क्या है। इस वाले Methi Water को बनाने के लिए सबसे पहले आपको चाहिए Methi दाना। मैंने यहाँ पे Methi दाना लिया है दो टेबल स्पून का, दो चम्मच का, मुट्ठी भर, ठीक है। उसके बाद मैंने यहाँ पे डाला है पानी। पानी आप यहाँ पे ले लीजिए अप्रॉक्सीमेटली 80 ml से 100 ml, ठीक है, 80 से 100 ml का पानी इसमें डाल लीजिए और आपको इसमें रखना है ऐसे ही 30 मिनट्स तक, यानी कि आधे घंटे के लिए। उसके बाद आपका जो भी Methi है उसको आप स्ट्रेन कर लीजिए और नीचे जो आपका पानी निकल के आया है इस वाले पानी में डालना है आपको अपना पहला पाउडर, जो कि है भृंगराज पाउडर। भृंगराज के नाम से ही पता चलता है the Raja of all the herbs, जो इतने सारे हर्ब्स का राजा है। तो सोचिए वो आपके बालों के लिए क्या-क्या कर सकता है। आप यहाँ पे एक चम्मच का भृंगराज पाउडर डाल लीजिए। अगर आपके पास भृंगराज पाउडर नहीं है तो कोई बात नहीं, आप इसकी जगह यहाँ पे ले सकते हैं हिबिस्कस पाउडर। हिबिस्कस पाउडर आपने देखा होगा कि जितनी भी साउथ इंडियन लेडीज़ होती हैं वो कितना ज़्यादा अपने बालों पे लगाती हैं। उनके बाल मोटे होते हैं, लंबे होते हैं, काले होते हैं, घने होते हैं उनके बाल, आपने अगर देखा हो कभी गौर से। तो इसलिए ये वाला पाउडर आपके लिए बहुत ज़्यादा एकदम बालों को ना मतलब लंबा कर देगा, बहुत अच्छा आपके बालों के लिए रहेगा ये। एक चम्मच का आप इसमें यहाँ पे डाल लीजिए। अगर आपके पास हिबिस्कस पाउडर भी नहीं है तो कोई बात नहीं, लाल फूल आता है ऐसा गुड़हल का, आप इसको भी इसमें साथ में ही डाल करके रख सकते हैं, क्योंकि ये फूल क्या करता है अपने आप ही पिघल जाता है। जब ये फूल पिघलेगा तो आपका जो Methi Water है वो उसको अच्छी तरह से एब्जॉर्ब कर लेगा और इसको छान करके आप एक हेयर Regrowth Tonic के तौर पे अपने स्कैल्प में यानी कि अपने बालों की जड़ों पे सिर्फ इसको लगा सकते हैं, ठीक है। तो ये पहला ऑप्शन आपका हो गया। दूसरा मेथड, दूसरे मेथड में आपने लेना है Methi दाना। Methi दाना का रेशो आप सेम ही रखिए, उतना ही आप Methi दाना ले लीजिए और जिसमें आपने डालना है पानी। पानी आपने यहाँ पे डालना है अप्रॉक्सीमेटली 100 से 150 ml।
और उसको पकाना है। तब तक पकाना है जब तक आपका Methi अपना एक येलो रंग इसको ना दे दे। जैसे ही येलो रंग आप देखेंगे कि आपके Methi ने पानी को दे दिया है, उसके बाद आप अपनी गैस को बंद कर लीजिए और इसको स्ट्रेन आउट कर लीजिए, इसको छान लीजिए। छानने के बाद जो नीचे आपका Methi Water आता है, इस वाले Methi दाना वाटर में आपने लेना है एक चम्मच यानी कि वन टेबल स्पून का भृंगराज पाउडर, और जिसमें आपने डालना है दूसरा जो आपने पाउडर यहाँ पे डालना है वो है पोमेग्रेनेट पाउडर, जिसको कहा जाता है अनार का पाउडर। क्योंकि अनार के पाउडर में इतनी ज़्यादा अच्छी क्वालिटीज़ होती है ना, तभी आपको बहुत बार ऐसा सजेस्ट किया जाता है you know कि आपको अनार लेना है और अनार खाना है। लेकिन अनार जब भी आप लेते हो तो थोड़ा सा पता है आपको, मतलब एक फ्रूट कितना एक्सपेंसिव पड़ता है। तो आप क्या कर सकते हैं, ये पाउडर ले लीजिए और इस पाउडर को आप आराम से एक बारी में एक चम्मच का लगाएंगे तो एक साल तक भी आपका ख़त्म नहीं होने वाला है। तो आप चाहे तो इसमें ये डाल सकते हैं। अगर आपके पास नहीं है अनार का पाउडर तो आप यहाँ पे डाल सकते हैं आंवला पाउडर, क्योंकि आंवला पाउडर में भी काफ़ी सिमिलर वो क्वालिटी होती है जो कि अनार का पाउडर आपको दे सकता है। इन सबको आपस में आप मिला लीजिए अच्छे से और आपका हेयर पैक रेडी हो चुका है। ये वाला हेयर पैक आपको सिर्फ अपने स्कैल्प पे लगाना है, जिससे कि आपकी जो जड़ें हैं बालों की वो बहुत ज़्यादा मजबूत हो और आपका हेयर फॉल आप देखेंगे कि रिड्यूस हो रहा है। सिर्फ एक टॉपिकल एप्लीकेशन में रिजल्ट नहीं मिलता, आपको कम से कम इसको 12 से 15 एप्लीकेशन देनी ही पड़ती है, तभी आप उसके अपने रिजल्ट्स जो है अपने बालों के लिए देख पाते हैं। तो 12 से 15 बार आप इसे लगाइएगा और उसके बाद आपके रिजल्ट्स आपको खुद देखने को मिल जाएंगे। आपको अपनी थोड़े से डाइटरी चेंजेस भी करने पड़ेंगे, का थोड़ा सा ध्यान रखना पड़ेगा। अब आता है मेथड नंबर थ्री। जो तीसरा तरीका है Methi Water को बनाने का वो ये है कि आपने Methi लेनी है, सेम रेशो में आप ले लीजिए, मतलब दो टेबलस्पून की मुट्ठी भर आप Methi ले लीजिए और इसको आपने सौ एम एल, हंड्रेड एम एल के पानी में रात भर भिगो करके रख लेना है। जब आप सुबह उठ के देखेंगे तो आपका जो भी Methi Water होगा वो येलो हो चुका होगा। तो उसके बाद आपने Methi को छान लीजिए और इस वाले Methi Water में आप अपने दो जो पाउडर्स हैं वो डाल सकते हैं। पहला तो है आपका भृंगराज पाउडर, एक चम्मच का, एक टेबलस्पून का आप वो ले लीजिए। दूसरा आपने इसमें यहाँ पे डालना है पोमेग्रेनेट पाउडर। अगर पोमेग्रेनेट पाउडर नहीं है तो आप यहाँ पे आंवला का पाउडर भी डाल सकते हैं। इन सबको अच्छे से मिला लीजिए और इस वाले हेयर पैक को आप अपने बालों की जड़ों पे ही लगाइए और आपके बाल जो हैं वो काफ़ी ज़्यादा मजबूत होने लगेंगे, क्योंकि आपके बालों को वो सब कुछ मिलेगा जो कि आपके बालों की ग्रोथ के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा है।
अगर आपको ऐसा लगता है कि आप इसे सिर्फ ग्रोथ के पर्सपेक्टिव से या अपनी ग्रोथ को बढ़ाने के लिए लगाना चाहते हैं तो सिर्फ और सिर्फ स्कैल्प में लगाने से आपको रिजल्ट मिल जाएंगे। अगर आपको लगता है कि आपके बालों में मॉइस्चर की कमी है, आपके बाल जो हैं स्ट्रैंड्स जो हैं वो बहुत ही ज़्यादा ड्राई होते हैं, तो मैं आपको सजेस्ट करूँगी कि आप अपने स्ट्रैंड्स में भी इसका एप्लीकेशन करिए। जब आप दोनों जगह इसको अप्लाई करते हैं तो आपकी ग्रोथ भी होती है और आपके बाल जहाँ से भी ड्राई हो रहे हैं, मॉइस्चर की कमी नज़र आ रही है, उसको भी ये पूरा करता है।
अगर मैं बात करती हूँ उसकी शेल्फ लाइफ की, तो आप इसे हमेशा फ्रेश ही बनाइए। आप इसे अगर फ्रिज में रख भी देते हो तब भी ये बहुत अकड़ सी जाएगी और आप इसे अगर अप्लाई करोगे तो आपको उतने अच्छे रिजल्ट्स नहीं मिलेंगे। तो आप इसे हमेशा फ्रेश बनाइए।
अब बात करते हैं इनकी शेल्फ लाइफ की। आप इसे फ्रेश बनाइए क्योंकि जो Methi का पानी होता है उसकी ज़्यादा शेल्फ लाइफ नहीं होती। अगर आप इसे फ्रिज में रख लेते हैं तो थोड़ा सा लंबे समय तक आप इसे यूज़ कर सकते हैं, अपने इस्तेमाल में लेके आ सकते हैं। इसके प्रयोग से आप देखेंगे कि आपके बालों की जो ग्रोथ होगी वो बहुत ही अच्छी होगी। सो आई होप आपको आज का वीडियो पसंद आया है गाइस। अगर ये वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा ऐसी बहुत सारी वीडियोस को और भी देखने के लिए। मिलती हूँ आपसे अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय।